कहते हैं ना, first impression is the last impression, तो यही बात लागू होती है आपकी पहली kiss के ऊपर भी। पहली kiss ऐसी होनी चाहिए जो कि आपको लाइफ टाइम याद तो रहे ही, उसके साथ ही आपको स्पेशल एहसास भी दिलाए उस पर्सन का एंड उस क्षण का, उस मोमेंट का जिस समय आपने kiss किया। बिल्कुल रिफ्रेश रहें हमेशा के लिए। तो कुछ ऐसी ही आपकी फर्स्ट kiss होनी चाहिए। तो आज के वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि जो पहली kiss होती है वो कैसे करनी है, क्या नहीं करना है उस दौरान, कहाँ पे करनी है और उस दौरान आपकी बॉडी में क्या होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ना जानना। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सो, मेरा नाम है एकता और आप देख रहे हैं बहुत ही प्यारा सा चैनल study with me. तो चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात वो है कंसेंट। जी हाँ, जब भी आप अपनी चाहे गर्लफ्रेंड है या फिर होने वाली पार्टनर है उससे मिलने जा रहे हैं तो और आप ऐसा कुछ करने वाले हैं तो उसको इसके बारे में पहले बताइए, ठीक है। एंड उसकी रजामंदी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं तो कहूँगी कि अगर आप जा रहे हैं उससे पहले ही इसके बारे में बात हो जाए तो और ज़्यादा अच्छा रहता है आपके लिए भी और जो आपका जो साथी है उसके लिए भी। क्योंकि देखिए जो फीमेल है वो फिजिकली एंड मेंटली प्रिपेयर रहती है इसके लिए। अगर आप नहीं बताते हैं तो हो सकता है कुछ और भी रिजल्ट आपको देखने को मिल जाए। ओके, तो पहले कंसेंट लेना जरूरी है। नेक्स्ट, सेकंड बहुत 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 इंपॉर्टेंट जो कि है आपकी हाइजीन। हाइजीन भी दोनों तरीके से रखनी है। आपकी जो ओरल हाइजीन है, आपके माउथ की जो हाइजीन है वो मेंटेन होनी चाहिए एंड आपकी बॉडी की हाइजीन भी मेंटेन होनी चाहिए, ठीक है। तो ओरल हाइजीन के लिए हम डेली ब्रश तो करते ही हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा ख्याल रखना है कि आप कुछ ऐसा ना खाएं जिस जिसकी वजह से आपके मुंह में बदबू बनी रहे। जैसे कि आप प्याज खा लेते हैं या फिर लहसुन खा लेते हैं, तो ऐसी चीज़ें अवॉइड कीजिए जिससे कि आपके मुंह में दुर्गंध बनी रहे। ओके, एंड आप कोई भी अच्छा सा माउथ फ्रेशनर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट जो हम बात कर रहे हैं बॉडी की हाइजीन की, जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, क्योंकि देखो अगर आप ब्रांडेड कपड़े नहीं भी पहनते हैं ना तो भी चल जाएगा, लेकिन अगर आपकी बॉडी से बदबू आ रही है ना, स्मेल आ रही है पसीने की, या फिर बहुत अजीब सी स्मेल हो जाती है अगर बहुत टाइम के लिए पसीने रह जाते हैं बॉडी पे, तो अगर ऐसा है तो वो नहीं चलेगा। देखिए उसका सीधा-सीधा असर होगा और जो फीमेल है वो भी आपके पास आने में कंफर्टेबल नहीं होगी। मैं बताती हूँ क्यों, क्योंकि देखिए जो फीमेल्स होती हैं ना वो स्मेल के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं। अ, उनकी जो सूंघने की क्षमता होती है मेल्स के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा होती है। तो आप समझिए अगर आपकी फ्रेग्रेंस आपकी बॉडी से बहुत ही अच्छी आ रही है तो ऑटोमेटिकली वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होगी, ठीक है। तो आपका आधा काम तो ऐसे ही हो जाएगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप कोई भी अच्छी ब्रांड का perfume इस्तेमाल करें जो कि आपको लंबे टाइम तक वो चलता भी रहे। तो मैं तो यही कहूँगी कि शुरुआत में आप कोई बहुत बड़ी बॉटल का इस्तेमाल ना करें जो कि हो सकता है आपको पसंद आए या फिर ना आए, क्योंकि बहुत सारे लड़कों को पता ही नहीं होता है कि कौन सी स्मेल अच्छी है। तो उसमें आप अपनी किसी भी अपनी मदर की या फिर अपनी सिस्टर की हेल्प भी ले सकते हैं। लेकिन उससे पहले ज़रूरी है कि आपको बहुत बड़ी बॉटल्स का इस्तेमाल नहीं करना है, छोटी बॉटल्स लीजिए शुरुआत में, ताकि आपको पता चले कि कौन सी फ्रेगरेंस अच्छी है, ठीक है, उनको पसंद आती है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि छोटी-छोटी कुछ बॉटल्स ले लीजिए, थोड़ा सा इन्वेस्ट कीजिए अपने ऊपर भी, एंड आपको पता चलेगा कि किस तरीके की फ्रेगरेंस आपके लिए बेहतर है। लेकिन अगर आप डिसाइड ही नहीं कर पा रहे कि किस तरीके के perfume में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, तो उसके लिए मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ। आपके लिए Visconti Kings perfume gift set एक बेहतरीन ऑप्शन होगा, क्योंकि ये जो गिफ्ट सेट है इसके अंदर प्रीमियम फ्रेगरेंस वाले चार perfume मिलते हैं जिनकी फ्रेगरेंसेस एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। एंड विस्कॉन्टी के परफ्यूम्स एंटी स्टेन होते हैं, क्योंकि जो इंडियन माइंडसेट होता है उसी के अकॉर्डिंग इसको डिज़ाइन किया गया है विस्कॉन्टी के परफ्यूम्स को। कि देखिए लोग क्या करते हैं कि अपने कपड़ों पे ही perfume लगा लेते हैं, जिनकी वजह से उनके प्रीशियस कपड़े खराब हो जाते हैं, स्टेन लग जाता है उनके ऊपर और वो बहुत ही भद्दे दिखते हैं। लेकिन जो विस्कॉन्टी के परफ्यूम्स हैं उनको प्योर वाइट कपड़े के ऊपर टेस्ट किया गया है, कोई भी स्टेन नहीं रहता है। ओके, ये पॉकेट फ्रेंडली होते हैं, लॉन्ग लास्टिंग होते हैं और क्या चाहिए। तो अगर आप कोई भी आ, सोच रहे हैं perfume के बारे में, तो ये Visconti Kings perfume gift set आपके लिए बहुत अच्छा है, इसको आप ले सकते हैं। एंड एक और इम्पॉर्टेंट बात, मेरे जो व्यूवर्स हैं उनके लिए फ्लैट 15% का डिस्काउंट भी मिलेगा, क्योंकि अगर आप एक कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे तो, तो सारे की सारी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं, जाके जल्दी से इसको मंगवा लीजिए। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब समझते हैं कि आपको ऐसा इतना अच्छा फील क्यों होता है और ये एहसास हमेशा के लिए क्यों रह जाता है। ठीक है, उसको समझते हैं कि आपकी बॉडी में ऐसे क्या चेंजेस हो रहे हैं। तो आपकी बॉडी में तीन तरीके के केमिकल्स निकलते हैं, ठीक है, सिंपल भाषा में बता रही हूँ। एक है oxytocin जो कि आपस में जुड़ाव महसूस करवाता है, सेरोटोनिन जो कि आपको बहुत अच्छा फील करवाता है, हैप्पी हार्मोन है एक तरीके से, फील गुड हार्मोन है, ठीक है, सेरोटोनिन। नेक्स्ट है dopamine जो कि आपको प्लेजर फील करवा रहा है, ठीक है, एंड उसी वजह से आपको वो प्रेरित करता है कि आप उसको दोबारा से भी करें, ठीक है। तो ये तीन हार्मोन्स जब मिल रहे हैं, निकल रहे हैं, तो आपको ओवरऑल बहुत ही अच्छा फील उस समय होता है और आप दोबारा करने के लिए भी प्रेरित होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी बॉडी में भी चलता रहता है। अब देखिए, ये जानना है कि क्या नहीं करना है, करने से भी इम्पॉर्टेंट क्या नहीं करना है ये इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि देखो कुछ ऐसी मेमोरीज बन जाती हैं जो कि बैड हो सकती हैं, जो कि आपको हमेशा हमेशा के लिए बुरा फील करवा सकती हैं और आप कभी भी कंफर्टेबल नहीं होंगे अगर आपकी शुरुआत में ही बहुत ही गलत तरीके से आप करते हैं तो, ठीक है। तो उसके लिए क्या नहीं करना है, पहली बात कि आपको जो ओपन माउथ जो kiss होती है वो नहीं करनी है, ठीक है? ओपन kiss नहीं करनी है। मतलब क्या है कि बहुत सारे लोग शुरुआत में ही सोचते हैं कि हम फ्रेंच kiss कर लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, नहीं, शुरुआत में ऐसा नहीं करना है। अगर पहली है तो वो स्पेशल होनी ज़रूरी है, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है? तो ओपन नहीं करना है मतलब आपको सलाइवा इस्तेमाल नहीं करना है, आपके टीथ इस्तेमाल नहीं करने हैं, बहुत डीप नहीं जाना है, ओके? तो ये चीज़ें नहीं करनी है। हो सकता है कि आपकी जो फीमेल है वो कंफर्टेबल इसके लिए ना हो। बहुत जल्दी जल्दी कुछ लोग सांस लेते रहते हैं, बहुत तेज़ी से छोड़ते हैं, तेज़ी से लेते हैं, तो ऐसा भी नहीं करना है, थोड़ा सा कंट्रोल रखना है। ऐसा भी नहीं करना है कि सांस ही ना लो, ऐसा भी नहीं करना है, ओके? तो ये चीज़ें कुछ आपको ध्यान में रखनी है, ओके? और क्या नहीं करना है, बहुत सारे लड़के ऐसे होते हैं जो कि अपने आप को थोड़ा कूल दिखाने के लिए वो लिपस्टिक का इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोग करते हैं, सब लोग नहीं, बट ये नहीं करना है, ठीक है? ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है लड़कियों को स्पेशली। एंड हाँ, होठ सॉफ्ट होने चाहिए, आपके फटे हुए नहीं होने चाहिए। एक और बड़ी बात है, चाहे आप इसको चेतावनी के रूप में ले लीजिए कि अगर आपको या फिर जो लड़की है उसको कहीं भी इधर आसपास कोई छाले हो रखे हैं, कोई घाव हो रखा है, ठीक है, तो या फिर मुंह के अंदर होठों पे अगर कोई छाले हैं, कोई घाव है, तो भी आपको kiss नहीं करना है, ठीक है? क्यों? क्योंकि बहुत सारे ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जो कि ट्रांसफर होते हैं उस दौरान, तो ऐसा आपको नहीं करना है। अगर ऐसा है तो आप अपने आप को स्टॉप कर लीजिए। क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे करना है, क्या होता है, मेरी तरफ से मैंने सब कुछ बता दिया है, लेकिन फिर भी अगर कुछ रह गया है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, good bye.